एक ये सवाल है आपके सामने, लेकिन इस सवाल को करने से पहले मैं आपको फिर से कुछ चीजें सिखाना चाहता हूं, ध्यान से देखिएगा। आपने इकोनॉमिक्स में इस टर्म्स का बहुत ज्यादा यूज किया है और पहले भी कहीं ना कहीं यूज किया हुआ है ये टर्म। तो फॉर्मूला एक होता है हमारा ब्रेक इवन पॉइंट, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में, और जो भाई साहब बच्चे हैं ना किसमें, मैनेजमेंट अकाउंट, bcom ऑनर्स के बच्चों के कुछ के पास मैनेजमेंट अकाउंट है, सेमेस्टर 5 वाले बच्चों के पास, उनका तो पूरा एक चैप्टर है जिसमें से सिर्फ इस ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर 15 नंबर का सवाल आता है, सिर्फ ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर है वो। तो सर ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है? ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब समझो पहले आप। सर ब्रेक इवन पॉइंट वो लेवल होता है जहां पे हमारी सारी के सारी फिक्स कॉस्ट रिकवर हो जाती है, उसको बोलते हैं ब्रेक इवन पॉइंट। जहां पे हमारा वो सेल्स, मान लेते हैं मेरा जो सेल्स है, सेल्स दैट इज हमारा 100 का है, ठीक है, और minus variable cost, variable cost मान लो 70 का है, तो बचे कितने, 30। और अगर मेरा फिक्स कॉस्ट भी 30 है तो हम जो प्रॉफिट है वो तो जीरो आ गया ना। तो वो लेवल जहां पे हमारा नो प्रॉफिट नो लॉस होता है उसको क्या बोलते हैं, ब्रेक इवन पॉइंट बोलते हैं। या फिर हम बोल सकते हैं जहां पे sales is equal to TC हो जाए। सर ये क्या बोल दिया आपने, sales is equal to total cost. Total cost का क्या फॉर्मूला होता है सर? टोटल कॉस्ट हमारी दो चीजों को मिला के बनता है, बीसी प्लस में एफसी। ये सारे मैनेजमेंट अकाउंट में हम सीखते हैं, लेकिन अभी आपको इतना डिटेल मैं जितना बता रहा हूं समझ में आ रहा है, ओके, नहीं तो अभी कर लेंगे वो तो ठीक है। ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला जो होता है ना वो होता है sir fix cost divided by, दो बातें लिखा जा सकता है यहाँ पे, मैं लेकिन दूसरी बात नहीं, सिर्फ कंट्रीब्यूशन की बात करूंगा यहाँ पे, डिवाइडेड बाय कंट्रीब्यूशन यानी सीपीयू। सीपीयू समझ में आएगा? सीपीयू क्या है सर? ये पूरे फुल फॉर्म नहीं लिख देते हैं। Fix cost divided by contribution per unit, unit के हिसाब से, ठीक है। या फिर एक फॉर्मूला और भी होता है, fix cost divided by contribution का परसेंटेज, जिसको हम ना कई बार इसी को हम पीवीआर भी बोलते हैं, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, पीवीआर। इसको क्या बोलते हैं हम? प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो। कंट्रीब्यूशन के परसेंटेज को ही हम प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो भी बोलते हैं। ये क्या है सर? इसका फुल फॉर्म है sir profit रेशो, ठीक है। अब सर आपको यहाँ पे अगर मैं ये दे दूँ और आपको ये पता चल जाए और ये पता चल जाए, तो ये इन दोनों में से कोई भी एक, तो आप फिक्स कॉस्ट निकाल सकते हो। ये फॉर्मूला इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप क्या निकाल पाओ, फिक्स कॉस्ट, क्योंकि फिक्स कॉस्ट जरूरत पड़ेगी आपको डिग्री ऑफ operating leverage निकालने में। बिना फिक्स कॉस्ट के क्या operating leverage निकाल लोगे? नहीं होगा, वो तो वन होगा। हमसे अब कभी भी पूछ लो, बोलो सर एक फर्म का ना फिक्स कॉस्ट है ही नहीं, मैं बोलूँगा operating leverage वन है, जाओ। उससे क्या होगा, आगे तो हो नहीं सकता, माइनस वगैरह तो होगा नहीं वो। सर एग्जाम्पल ले लेते हैं पहले। मैंने बोला सर सेल्स है, सेल्स है हमारा हजार, ठीक है, कंट्रीब्यूशन परसेंटेज मान लो थर्टी और ब्रेक इवन सेल्स मान लो नौ सौ। आपने निकालना है फिक्स कॉस्ट। सर बीईएस क्या है? ब्रेक इवन सेल्स है। सर बीईएस क्या है? ब्रेक इवन सेल्स है, ठीक है, समझ रहे हो? आपको क्या निकालना है? फिक्स कॉस्ट। तो सर फॉर्मूले के अंदर पुट कर लो ना, एक बार में आ जाएगा। क्या होगा sir? Break even point given है, बिल्कुल गिवन है, नौ सौ is equal to F C given है सर, बिल्कुल गिवन है एफसी। कितने एफसी? नहीं गिवन भाई, निकालना है ये तो। और परसेंटेज कंट्रीब्यूशन का 0.3 कर लो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बचपन से तो यही करते आए हम। तो कितने आ गए सर? 270 आ गया फिक्स कॉस्ट। देखो कितने आसानी से फिक्स कॉस्ट हमने निकाल लिया, समझे? अगर यही मैं सीपीयू देता, कॉस्ट पर यूनिट देता, कॉस्ट पर यूनिट क्या है सर? मान लो एग्जांपल नंबर टू, मैंने सेल्स बताया दस रुपए पर यूनिट एंड वीसी बताया मैंने छह रुपए पर यूनिट, और मैंने ब्रेक इवन सेल्स बताया सर, ब्रेक इवन सेल्स बताया मैंने हजार यूनिट, ये भी यूनिट में ही दे रहा हूं मैं, सब कुछ यूनिट में। तो आपका सीपीयू क्या होगा? Contribution per unit CPU is equal to SP minus में VC, selling price per unit minus में वीसी, यही सीखा है कंट्रीब्यूशन का तो फॉर्मूला। तो क्या आएगा सर यहाँ पे हमारा 10 माइनस में 6 इज इक्वल टू चार आ जाएगा। सर चार क्या है ये? Contribution per unit. अब फॉर्मूला लगा के निकाला जा सकता है, नहीं निकाला जा सकता? सर बिल्कुल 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 निकाला जा सकता है। कैसे निकाले सर? निकाल देते हैं। हजार, फिक्स कॉस्ट पता है क्या? नो। सीपीयू पता है क्या? चार, मल्टीप्लाई करिए क्या आ गया? चार हजार इज इक्वल टू ठीक है, यानी अमाउंट के टर्म्स में दे दे पूरे में तब भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। चलिए आइए, अब आपने अगर इतना समझ लिया है ना, और इसको इतना डिटेल में आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता, मैनेजमेंट अकाउंट में बहुत डिटेल में है ये, आपको सिर्फ ये फॉर्मूला पता बताने के लिए मैंने थोड़ी बहुत टाइम लिया आपका। अब चलिए आ जाइए यहाँ पे क्वेश्चन पे, जो हम क्वेश्चन करना चाह रहे हैं। यहाँ पे ब्रेक इवन पॉइंट है, तो आप पूछते सर ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है ये बता दो हमें, इसलिए मैंने पहले ही बता दिया भाई। ब्रेक इवन पॉइंट को, कॉन्सेप्ट को ऊपर ले जाते हैं। चलिए सर पढ़े क्वेश्चन, कहता है X corporation has a estimated that the for a new production break even point, यानी ब्रेक इवन पॉइंट सवाल में दे दिया इसने, ब्रेक इवन पॉइंट दे दिया सर, और यूनिट के टर्म्स में है, और कितने हैं 2000। If item sold 14 per unit, और सेलिंग प्राइस भी दे दिया कितने 14, and cost department currently, sorry हाँ, cost department has currently identified the variable cost 9 पर, यानी वेरिएबल कॉस्ट 9। कौन बच्चा बताएगा कंट्रीब्यूशन? मैं आपका वेट कर रहा हूं, फटाफट बता दीजिए कौन बताएगा कंट्रीब्यूशन कितने हैं, कौन बताएगा कंट्रीब्यूशन कितना है? बच्चों ने फिक्स कॉस्ट ही निकाल के दिखा दिया। अच्छा पहले वाले क्वेश्चन था, इसमें कंट्रीब्यूशन बताइए कौन बताएगा? कैलकुलेटर चला रहे हैं कंट्रीब्यूशन निकालने के लिए। पांच रुपए, सिंपल सी बात है, चौदह में से माइनस करो भाई, पांच है, पांच रुपए, पांच रुपए, पांच रुपए। सभी बच्चों का जवाब आ गया, दिया का जवाब आ गया, संजय का आ गया, अर्श का आ गया, राम का आ गया, सभी बच्चों का लगभग लगभग जवाब आ गया, हरिओम का आ गया, बिल्कुल सही जवाब। तो चलिए सर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। Calculate degree of operating leverage for sales volume 2500 unit and 3000 unit. What do you, इसके आगे का क्वेश्चन शायद कट गया, क्या है इसके आगे बढ़ना भाई, पूरा क्वेश्चन लगाया करो, क्या है? What what do you enter the degree operating leverage sales volume 2500, ये ऊपर नीचे हो गया शायद। What do you, हाँ।
Their difference if any, their difference if any. चलिए कोई नहीं, हम तीनों leverage निकाल लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा ना टाइपिंग एरर कह लो वो कुछ, ठीक है। तो आगे देखते हैं तीनों टाइप के leverage निकालने हैं और कितने यूनिट पे, 2500 यूनिट पे, 3000 यूनिट पे। तो चलिए दो कॉलम बना लेते हैं, एकदम फटाफट से फुर्ती में निकल जाएगा ये तो। और ये जितने भी सवाल कर रहे हैं ना, ऐसा मत समझना ये सवाल आसान है तो हो रहे हैं तो पेपर में नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। कितने यूनिट पे बोला गया सर? एक यूनिट 2500 पे और एक यूनिट कितने पे सर? 3000 पे। पर्टिकुलर सबसे पहले क्या लेंगे हम सर? सेल्स। अब बात करते हैं सर सेल्स की। सेल्स की हम बात करें तो सेल्स कितना है सर? 2500 यूनिट पे कैसे निकालेंगे सर? बड़ा आसान है सर, 2500 और सेलिंग प्राइस 14 रुपए, तो इंटू में 14, एक का मैं करके दिखा रहा हूं, दूसरा का आप खुद कर लोगे। तो 2500 मल्टीप्लाई बाय 14 कितने होते हैं बताइए फटाफट से आप। 2500 इंटू में 14, 35,000, 35,000। अगला आप खुद बताइए, 3000 इंटू में 14 तो 42,000। माइनस में वेरिएबल कॉस्ट, सर दे रखा है वेरिएबल कॉस्ट, चिंता करने की कोई जरूरत है नहीं। तो वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा सर? 2500 इंटू में 9 दे रखा था, 9, तो कितने हो जाएंगे ये? 3000 इंटू में 9, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हजार। हाँ है लाइन ना, हाँ वो चलो कोई नहीं देख लेंगे। कितने? 22,500, ठीक है। अब क्या निकलेगा? तीनों leverage निकालना है ना इसमें। कहता है कैलकुलेट डिग्री ऑफ, बस operating leverage निकाल दो, बात खत्म, सिर्फ ऑपरेटिंग ही बोला है ना। Calculate the degree of operating leverage for sales volume, सिर्फ ऑपरेटिंग निकालना है। कंट्रीब्यूशन क्या आ गया ये बताओ? 12,500, और इसका क्या आ गया? 15,000। सर यहां तक तो आसान है, बस हमारा operating leverage निकल ही जाएगा अगर आप मुझे क्या बता दो।
और एफसी पूरे क्वेश्चन में नहीं है, तो एफसी अब हमें निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे सर? ब्रेक इवन पॉइंट दे रखा है, break even point unit into is equal to FC divided by CPU. CPU क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या होता है? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है ना। क्या होगा? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अक्षय का आ गया, ठीक है। तो ये हमें 2000 पहले से दे रखा था ब्रेक इवन पॉइंट। आप सवाल में देखिए, क्वेश्चन में देखिए, पहले से 2000 गिवन था। एफसी नहीं पता तो एफसी को एफसी छोड़ देते हैं। सीपीयू हमने निकाल लिया 5, तो ये दैट इज आ गया हमारा कितने, 10,000 आ गया। तो अब यहाँ पे भी क्या होगा हमारा 10,000, यहाँ भी क्या होगा 10,000। चलिए सर अब आ गया हमारा EBIT। सर EBIT माइनस करेंगे 2500 माइनस करेंगे 5000, डीओएल निकाल देंगे सर। डीओएल क्या कहता है सर? डीओएल कहता है country divided by EBIT। Contribution क्या है सर? ए और बी कर दो 5, बहुत खतरनाक है ये। आगे चलो 3, बस यही सवाल मैं पूछा था। अब यहाँ पे मैंने फॉर्मूला भी लिख दिया, यहीं कैलकुलेट कर लिया, एग्जामिनर एकदम खुश हो जाएगा। अगर आप और डिटेल में करना चाहते हो तो साइड में कर सकते हो। ये सवाल आपके एग्जाम में 7 नंबर से लेके 8 नंबर के बीच में हर बार पूछा जाता है और ये भी एग्जाम वाला ही क्वेश्चन है एक तरीके से। प्रोग्राम ऑनर्स, हर अब प्रोग्राम ऑनर्स के चक्कर में नहीं पड़ना, आपने सवाल आ रहा है कर रहे हो, बात खत्म, नहीं तो महँगा पड़ जाता है फिर आपको कभी-कभी, ठीक है। डीओएल 5, डीओएल 3, बिल्कुल सही जवाब, सभी ने जवाब दे दिया था, अंकित का भी आ गया था, तो फिक्स कॉस्ट निकालना भी बच्चे सीख गए हैं। यहां तक क्लियर है सभी को? एक और सवाल हो जाए, इसमें भी पहले कॉन्सेप्ट कराना है हमें, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है फिक्स एसेट टर्नओवर रेशो। पहले यहाँ तक देखिए सभी को क्लियर है। अगर बोलते हैं एक सवाल और हो जाए तो कर लेंगे, नहीं तो कल करेंगे, कल भी क्लास होगी, अभी रेगुलर क्लास चलाऊँगा मैं आपकी। Clear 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 clear.
Yes Sakshi clear. Recalls एक सवाल और नेक्स्ट क्लास सर, ओके।